हलो दोस्तों मेरा नाम है अर्विन पोक्रिया और आज इस वीडियो के माध्यम से हम पोलिंग स्टेशन में लगने वाले CCTV इंस्टलेशन के बारे में बात करेंगे आए सबसे पहले जानते हैं किट बैक के बारे में जो आपको इंस्टलेशन के रहे मिलने वाला है किट में सबसे पहले आपको मिलता है एक 4G कैमरा इसमें आपकी एथिनेट केबल और पावर पिन है आपको इसमें सिर्फ पावर पिन का इस्टेमार करना है उसके अलावा 3 मीटर पावर एडप्टर जो की आपके कैमरा को पावर सप्लाई देगा मेटल क्लाम्प वर्माउंट करने के लिए आपको यूज करना होगा उसके साथ में इसमें आपको कुछ नेल्स और डबल साइट टेप और दी जाएगी इसमें आपको मिलता है 7 मीटर का पावर एक्स्टेंशन केबल अगर आपका पावर सॉकेट आपके रूम से काफी दूर पे है तो आप अप टू 10 मीटर थक में इसको पावर सप्लाई दे सकते हैं कुछ अती समवेदन शील एरियाज में जहां पे पावर कटका अंदेशा ज्यादा होगा उन एरियाज में किट के अंदर एक पावर बैंक एडिशनली भेजा जाएगा आपको करना सिर्फ इतना है कि पावर एडाप्टर को आपको पावर बैंक के इनलेट में कनेक करना है इस power bank के साथ में आपको एक cord मिलेगी जो की आपको outlet में connect करना है और उसका outlet आपको इसके power socket में connect कर देना है आईए अब camera installation की कुछ जरूरी बातों के बारे में जान लेते हैं सबसे पहले आपको चेक करना है कि camera में आपके जो silicon case है उसमें आपका SIM card और SD card properly installed है इनकीस अगर इन दोनों में से कोई भी एक card missing है तो आपको अपने respective manager या आपको अपनी team को बताना है आईए अब हम जानते हैं कि हमें अपने CCTV को किस तरह से दिवार पे install करना है सबसे पहले आपको make sure करना है कि एक कील आपकी दिवार पे लगी हो और steady लगी हो ताकि वो हिले नहीं और आपका clamp दिवार पे लगें हमने दिवार पे order ये कील लगा रखी है आपको clamp को इस तरह से कील पे लगाना है आपको ये make sure करना है कि आपके कील स्टीरी लगी हो ताकि आपका camera गिरे नहीं उसके बाद आपको इस clamp के अंदर CCTV को इस तरह से easily position कर लेना है आपका camera antennas को ओपर रख दीजिए for the best reception और आपका camera इस तरह से अपनी positioning को आपको इसको move भी कर सकते हैं focus के recording ले अब हम camera को on कैसे करना है उसके बारे में बात कर लेते हैं सबसे पहले आपको camera को power adapter से connect करना है और उसको power में लिकिए camera on होते ही red light जल जाएगी जो की power on होने का indicator है उसके बाद camera से instruction voice notes आपको बताएंगे कि camera install हो रहा है camera powered on SD card recording started 4G network connected कैमरा इंस्टालेशन में याद रखने वाली बात ये है कि कैमरा की पुजिटनिंग ऐसी हो जो पूरे रूम को कवर कर रही हो इसकी आइडल हाइट आपके दिवार से 7 तू 8 फीट उपर लेनी चाहिए जिसे की पूरे रूम को कवर करें और रूम में कोई भी ब्लाइंड स्पॉर्ट ना हो One more important thing कि कैमरा आपका किसी भी EVM को या बूत को डारेक्ट कैप्चर ना कर रहा हो या उसका focus बूत पे ना हो